हेलो दोस्तो आप सभी को स्वागत है हमारे आज की वीडियो में दोस्तो आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं कि अगर हमारे BIOS में पासवर्ड लगा हुआ है और हम भूल गया है कैसे हम पासवर्ड को रिमूब कर सकते हैं सबसे पहले हम अपने BIOS चीप को अपने laptop के motherboard से निकाल करके BIOS programming machine में insert कर लेते हैं और उसके बाद इसको हम अपने PC से connect कर देते हैं उसके बाद एक software आता है 8089H करके उसको हम open करके इसको पहले detect कर लेते हैं detect करके यहां से हम जो है इसको प्रोग्रामिंग करके इसे हम रिमूब कर सकते हैं अगर हम BIOS में modify करना चाहते हैं तो ओ भी हम इस process इस software और इस device के जड़िए कर सकते हैं तो अब हमारे BIOS का password रिमूब हो चुका है तो उसको हम अपने programming device से निकाल करके laptop के motherboard में लगा कर देख लेते हैं